सभी का स्वागत है आप ही के चैनल Usha Ki Kiran में। आज हम बात कर लेते हैं Tata के छोटे हाथी के नाम से आने वाले Ace Gold के बारे में। दोस्तों अगर हम बात करें इसकी, अगर हम एक्स शोरूम प्राइस है इसकी, तो इसकी एक्स शोरूम प्राइस है पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ अड़तालीस रुपये के आसपास। दोस्तों ये जो छोटा हाथी है आपको तीन तरह के फ्यूल ऑप्शंस के साथ में आता है। आप इसको डीजल में भी खरीद सकते हैं, पेट्रोल में भी खरीद सकते हैं, आप इसको सीएनजी के अंदर भी खरीद सकते हैं। जहाँ पर आपको सामने की साइड में मिलती है एस की बैजिंग क्रोम फिनिश के साथ में, साथ ही मिलेगी यहाँ पर आपको सोने यानी कि स्वर्णम अक्षरों में लिखी हुई गोल्ड की बैजिंग। दोस्तों इस तरह इसी तरह की बैजिंग जो है आपको Tata 407 जो ट्रक आता है उसके ऊपर भी लिखी हुई दिखाई देती है, जो कि इन्होंने अपनी गोल्ड सीरीज़ को निकाला है। तो हर वाहन के ऊपर आपको इसी तरह का जो है गोल्ड सीरीज़ देखने के लिए मिलता है। जहाँ पर आपको काफ़ी बड़े सारे इसके अंदर हेडलैम्प्स मिलेंगे, हेलोजन बल्ब के साथ में आने वाली आपको यहाँ पर गोल्ड टाइप की लाइट मिलती है, साथ ही मिलते हैं इंडिकेटर, और यहाँ पर मिलती है बीच में आपको रेडिएटर की ग्रिल, साथ ही मिलेगा Tata का लोगो, और नीचे मिल जाते हैं आपको रिफ्लेक्टर वगैरह। तो दोस्तों इस तरह की गाड़ी है जो कि यहाँ पर अगर हम बात करें इसके सामने की साइड में, तो यहाँ पर आपको इसका जो ये बम्पर है ये आपको यहाँ पर फाइबर मटेरियल का मिलता है। गाड़ी को लाइट वेट करने के हिसाब से इसको यहाँ पर लगाया गया है। साथ ही दोस्तों आपको यहाँ पर बड़ी सारी इसके अंदर विंडशील्ड मिलती है, जिसको क्लीन करने के लिए दो दो वाइपर मिलेंगे वॉशर के साथ में। तो दोनों ही साइड में रियर साइड भी मिरर मिलते हैं, और गाड़ी जो है हमें कुछ सामने से इस तरह की देखने के लिए मिलती है। दोस्तों गाड़ी के अंदर अगर आप माइलेज की बात करें तो माइलेज डिपेंड करता है कि आप किस तरह की रोड कंडीशंस और किस तरह की हैबिट में आप अपनी गाड़ियों को चला रहे हैं। वैसे Tata की ये जो गाड़ी है काफ़ी फ्यूल एफिशिएंसी के मायने से काफ़ी फेमस है। यहाँ पर आपको टू सिलेंडर इंजन मिलता है इन ट्रक्स के साथ में। इसको मैं छोटा ट्रक ही कहूँगा क्योंकि यहाँ पर आपको काफ़ी सारी वाहन क्षमता भी मिलती है। अगर बात करें दोस्तों इसके पीछे की कार्गो बॉडी की, तो 7.2 फीट लंबाई वाली आपको यहाँ पर इसकी कार्गो बॉडी मिलती है, और इसकी अगर हम चौड़ाई की बात करें तो 4.9 फीट की आपको यहाँ पर चौड़ाई मिल जाती है। तो दोस्तों इस तरह की आपको यहाँ पर कार्गो बॉडी मिलती है। और अब आपको BS6 गाड़ियों के अंदर कुछ सेफ्टी पॉइंट भी मिल जाते हैं देखने के लिए, जैसे कि अगर हम पीछे से देखें यहाँ पर आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर भी मिलते हैं, जिससे कि आप अपनी गाड़ी को इजीली रिवर्स भी कर सकते हैं। हर Tata की गाड़ी के अंदर आपको ये जो है रिवर्स पार्किंग सेंसर अब दिए जा रहे हैं। साथ ही दोस्तों आप देख सकते हैं पीछे की साइड में आपको स्पेयर व्हील मिल जाता है कुछ इस तरह से रखा हुआ, यहाँ पर लगानी है आपको नंबर प्लेट, और ये जो है यहाँ पर आपको पीछे की साइड में semi elliptical leaf spring suspension आपको जो है पीछे की साइड में मिल जाता है। तो दोस्तों इस तरह का इसका कार्गो बॉडी है जिसकी ऊंचाई को आप और भी बढ़ा सकते हैं। अगर आप कभी मार्केट में किस कोई इस तरह का सामान लेके जाते हैं जो कि हल्के वजन का है लेकिन उसका साइज़ काफ़ी बड़ा है, तो आप इसकी कार्गो बॉडी को जो है आफ्टर मार्केट वेल्डिंग का कार्य करवा करके बढ़वा भी सकते हैं। दूसरा दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पर आपको इसके अंदर डाला भी मिलता है खोलने का ऑप्शन, जिससे कि अगर आप कभी कोई लंबा सामान लेके जाते हैं तो इसके डाले को आप खोल करके ईजिली आप अपने सामान को लेकर के जा सकते हैं। तो साइड से हमें गाड़ी दिखती है कुछ इस तरह की, काफ़ी बेहतरीन मजबूत चेसिस के ऊपर इसको बनाया गया है। BS6 गाड़ी है तो इसके अंदर दोस्तों आपको डेफ भी डालना पड़ेगा, यानी कि एड ब्लू भी डालना पड़ेगा, वो थोड़ा सा एक एक्स्ट्रा खर्चा यहाँ पर बढ़ जाता है। गाड़ी हमें कुछ इस तरह की दिखती है, छोटा हाथी, जिसके अंदर आपको शानदार व्हील बेस मिलेगा, लगभग दो हज़ार एक सौ।
मिलीमीटर के आसपास। साथ ही 160 मिलीमीटर का यहाँ पर आपको ग्राउंड क्लियरेंस भी मिल जाता है, जिससे कि आप ऊबड़ खाबड़ रास्ते हैं, ब्रेकर वगैरह हैं, वहाँ पर आसानी से निकल पाते हैं। ओवरऑल इस छोटे हाथी की जो लंबाई है वो है दोस्तों 3800 मिलीमीटर के आसपास और इसकी चौड़ाई है 1500 मिलीमीटर के आसपास। तो दोस्तों ये जो गाड़ी है आपको अट्ठारह सौ बयालीस एम एम की आपको यहाँ पर इसकी हाइट मिलती है, अगर हम हाइट की बात करें तो, और इस तरह की ये गाड़ी है। साथ ही दोस्तों इसके अंदर आप साढ़े सात सौ के जी तक का माल जो है लेकर के जा सकते हैं। साथ ही आपको यहाँ पर जो है केबिन के पीछे की साइड में एक विंडो भी मिलता है, जिससे कि आप पीछे के सामान के ऊपर भी निगरानी रख सकें। अगर हम बात करें इस साइड की तो यहाँ पर आपको जो है इसका अंदर जो है डीजल टैंक वगैरह है, एड ब्लू वगैरह है, वो सारी की सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको पीछे मिलता है इसके अंदर तीस लीटर का फ्यूल टैंक, डीजल टैंक मिलेगा, तीस लीटर का डीजल टैंक मिलता है आपको यहाँ पर, जिसके अंदर आप लॉक कर सकते हैं। और यहाँ पर मिलता है इसके अंदर आपको दस लीटर का एड ब्लू, क्योंकि बी एस सिक्स की गाड़ी है दोस्तों तो आपको अब एड ब्लू भी डालना पड़ता है। साथ ही दोस्तों आपको एक साइड की बैटरी मिलती है जो कि बारह वोल्ट के इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस को यहाँ पर आपके लिए देने का काम करती है, यानी कि लाइट सप्लाई करती है। दोस्तों आगे की साइड में आपको मिलता है सेमी इलिप्टिकल पैराबोलिक के साथ में लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन, और पीछे मिलेगा आपको semi elliptical leaf spring suspension जो कि हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर्स के साथ में पीछे मिल जाता है। चलिए दोस्तों हम गाड़ी के अंदर चल के बता देते हैं कि गाड़ी हमें अंदर से किस तरह की दिखती है। डोर की बात करें तो डोर के ऊपर आपको हैंडल मिलता है, ग्लास अप एंड डाउन करने का लीवर मिलता है, ये डोर ओपन करने का लीवर मिल जाता है और काफ़ी बेहतरीन और खूबसूरत इंटीरियर आपको यहाँ पर मिल जाता है। दोस्तों अगर हम केबिन के अंदर की बात करें तो दो लोगों की बैठने की व्यवस्था होती है, ड्राइवर एंड इसका को पैसेंजर या उसका हेल्पर या उसका साथी, और इस तरह की जो है केबिन हमें अंदर से दिखाई देती है। दोस्तों आप देख लीजिएगा, Tata छोटा हाथी एक ऐसी गाड़ी है जो कि काफ़ी फ्यूल एफिशिएंट के साथ में आपको काफ़ी बिजनेस को बढ़ाने वाली ये गाड़ी है। चलिए दोस्तों मैं चलता हूँ गाड़ी के अंदर। तो इस तरह का इंटीरियर हमें देखने के लिए मिलता है गाड़ी के अंदर। आप देख सकते हैं काफ़ी सारा स्पेस मिलता है, सामान रखने के लिए जगह मिलती है। साथ ही मिलेगा आपको यहाँ पर इसका शानदार स्टीयरिंग। बात करें अगर यहाँ की तो यहाँ पर दोस्तों आपको टेप रिकॉर्डर वगैरह लगाना है, म्यूजिक सिस्टम लगाना है, वो आप यहाँ लगा सकते हैं। यहाँ पर आपको रीजनरेशन का स्विच मिलता है, जिससे कि आपकी गाड़ी जो है कभी भी रीजनरेशन मतलब कि आपकी गाड़ी का जो ईट्स सिस्टम है उसको अगर आप कभी क्लीनिंग वगैरह करवाते हैं उस समय पर आप उसको प्रेस करेंगे, अदरवाइज इसको नहीं करना है। साथ ही आपको यहाँ पर जो है एक छोटा सा ग्लव बॉक्स भी मिल जाता है जहाँ पर आप अपना सामान वगैरह रख सकते हैं। साथ ही आपको यहाँ पर लॉक करने का भी सुविधा मिल जाता है। आप अपने मोबाइल वगैरह को कभी चार्ज करते हैं तो यहाँ से आप यूएसबी के द्वारा चार्ज कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपने फ़ोन को रखेंगे और यहाँ पर काफ़ी सारा स्पेस मिलता है रखने के लिए जगह, जैसे कि बुक रखी हुई है। साथ ही दोस्तों आपको यहाँ पर पॉइंट मिलता है जिसके अंदर से आप अपना कूलेंट वगैरह भी फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था इसका डैशबोर्ड। आपको कूलेंट का जो टैंक है वो नीचे की साइड में यहाँ पर मिल जाता है और ओवरऑल जो गाड़ी है दोस्तों काफ़ी स्पेशियस इसका केबिन यहाँ पर दिया गया है। बात करते हैं दोस्तों ड्राइवर साइड की, यहाँ पर आपको लॉक करने का प्रोविजन मिलता है इस साइड में भी, और यहाँ पर आपको एक इंडिकेटर भी मिलेगा। और गाड़ी को खोलते हैं हम कुछ इस तरह से, और ड्राइवर साइड का जो स्पेस है वो भी हमें काफ़ी स्पेशियस यहाँ तक देखने के लिए मिलता है। जैसे कि ड्राइवर जब गाड़ी को चलाएगा तो उसको यहाँ पर चलाने के लिए कभी किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। और ये है इसका ड्राइवर का सीट, जिसको कि आप आगे पीछे जो है एडजस्ट कर सकते हैं स्लाइड करके। आपको यहाँ पर इसको जो है आगे पीछे करने का, एडजस्ट करने का प्रोविज़न भी मिल जाता है। चलिए दोस्तों हम चलते हैं गाड़ी के अंदर, और गाड़ी के अंदर से भी हम आपको बता देते हैं कि गाड़ी के अंदर हमें क्या-क्या चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं।
तो दोस्तों मैं आ गया हूँ गाड़ी के अंदर और यहाँ पर आपको काफ़ी खूबसूरत इसका स्टीयरिंग मिलता है, जिसके बीच में मिलेगा Tata का लोगो और यहाँ पे मिलता है इसका हॉर्न। हॉर्न काफ़ी पावरफुल है, मेरे ख्याल से ज़्यादा नहीं चलाना चाहिए। और यहाँ पर मिलता है इसका छोटा सा एक इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले, जिसके ऊपर आपको डिजिटली रूप से तमाम सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर शो होती हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर स्पीडोमीटर है, बीच में आपको इंजन का टेम्परेचर है, यहाँ पर इसका डेफ की कितनी लिमिट बची हुई है वो भी बताता है, यानी कि एड ब्लू आपका कितना बचा है वो भी बताता है। यहाँ पर आपको फ्यूल गेज मिल जाता है, यहाँ पर आपका ओडोमीटर मिल जाता है, यहाँ पर आपको बैटरी है और तमाम सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसके इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले के ऊपर शो होती हैं। साथ ही दोस्तों आपको यहाँ पर लाइट की लेवलिंग का स्विच भी मिल जाता है और यहाँ पर आपको हज़ार लाइट का स्विच देखने के लिए मिलता है। जैसे हम इसकी की को अगर एक बार ऑन ऑफ करते हैं तो कुछ इस तरह से इसका जो है ये यहाँ पर हमें पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन इसके डिस्प्ले के ऊपर शो होती है, काफ़ी कलरफुल डिस्प्ले के अंदर। साथ ही दोस्तों अगर आपको इस साइड में मिलता है वाइपर, जिसको कि आप दो स्पीड के अंदर चला सकते हैं वाइपर को, और राइट हैंड साइड में आपको जो है इसका लाइट्स वगैरह का कंट्रोल स्विचेस देखने के लिए मिलता है। तो दोस्तों इस तरह की सारी की सारी इन्फॉर्मेशंस हैं इसके अंदर की। और ऊपर की अगर बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको ड्राइवर साइड के अंदर सनवाइज़र भी मिलेगा और पीछे का व्यू देखने के लिए आपको यहाँ पर इसका I R V M भी मिल जाता है, जिसको कि ग्लास के ऊपर फिट किया गया है। साथ ही केबिन को रोशन करने के लिए यहाँ पर आपको मिलती है एक लाइट। तो यही था इसका इंटीरियर। अब बात करते हैं इसके इस गियर शिफ्ट लीवर की। यहाँ पर आपको चार गियर मिलते हैं इस गाड़ी के अंदर, एक मिलेगा रिवर्स, टोटल हो जाते हैं पाँच गियर। तो काफ़ी बेहतरीन और काफ़ी सुव्यवस्थित इस गाड़ी को बनाया गया है। अगर हम बात करें इधर की, तो यहाँ पर आपको जो है पानी की बोतल वगैरह रखने के लिए जगह मिलती है, आप अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह यहाँ रख सकते हैं। तो ये आपको एक यूटिलिटी स्पेस मिल जाता है। साथ ही आपको सीट बेल्ट वगैरह मिलती हैं ड्राइवर एंड को पैसेंजर दोनों के लिए। और यहाँ पर मिलेगा आपको इसका पार्किंग ब्रेक लीवर। तो दोस्तों यही था गाड़ी का इंटीरियर। अब हम चलेंगे गाड़ी के बाहर। अगर हम पावर की बात करें तो इससे आपको 20 एचपी की पावर मिलती है 3600 आरपीएम के आसपास और 45 एनएम का ये गाड़ी जो है आपको टॉर्क दे देगी 1800 से लेकर के 2000 आरपीएम के आसपास। वहीं दोस्तों अगर हम इसकी चढ़ाव चढ़ने की क्षमता यानी कि ग्रेडेबिलिटी की अगर बात करें तो 27.5% की आपको यहाँ पर इससे ग्रेडेबिलिटी भी मिल जाती है। दोस्तों इस गाड़ी के अंदर Tata का G B S sixty five R यहाँ पर आपको यानी कि four speed transmission fully synchromeshed gear box का इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों अगर हम ब्रेक्स की अगर बात करें तो आपको आगे की साइड में मिलेंगे डिस्क ब्रेक और पीछे मिल जाते हैं ड्रम ब्रेक। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पहली बार आए हैं Usha Ki Kiran पर तो इसे आप सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर मैं नित नए रोज़ आपके लिए तरह तरह की गाड़ियों के रिव्यूज़ लाने की कोशिश करता हूँ। आज के लिए इतना, फिर मिलूँगा। जय हिंद, जय भारत।